बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। Welcome to Sadia's passion. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ मसाले वाले आलू बैंगन। ये थोड़ा डिफरेंट सी और थोड़ी हट की रेसिपी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका प्रोसेस। सबसे पहले मैंने एक पैन में ऑयल लिया है और इसको मैंने खूब अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब मैंने कुछ लंबे स्लाइसेस में बैंगन लिए हैं, तकरीबन ये आधा किलो के करीब बैंगन हैं और इनको मैंने कटिंग कर लिया है और छिलकों समेत ही बैंगन को रखना है। अमूमन मैं जब बैंगन बनाती हूँ तो मैं छिलके उसके उतार देती हूँ, बट इन इस तरह से जो बैंगन बने हैं तो इसके अंदर हमें ये छिलका सलामत ही रखना है, साबुत रखना है। और लंबे लंबे स्लाइसेस काट लीजिए बैंगन के, और अगर ज़्यादा लंबे लगें आपको तो बीच में से एक कट लगा के उसको क्यूब की शक्ल भी दे सकते हैं। और इसको इस तरह अच्छे से गर्म तेल में मैंने इसको फ्राई कर लिया है और मैं मज़ीद इसको कुछ देर और फ्राई करूँगी, थोड़ा सा ब्राउनिश सा इसका कलर हो जाएगा बैंगन का, तो मैं इसको इस ऑयल में से निकाल लूँगी। तो अच्छी तरह से हम बैंगन को फ्राई कर लेंगे। बहुत ही मज़े के ये बैंगन बनते हैं, जिनको आलू बैंगन नहीं पसंद हैं वो इस रेसिपी से बैंगन को ट्राई करके देखें। और अब ये बैंगन अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं, बस हमें इतने ही फ्राई करने हैं कि ये सॉफ्ट हो जाएं और हमें लगे कि ये पक चुके हैं। अब हम इसको मैं मैं प्लेट में निकाल लूँगी। अब इसी ऑयल में मैं इसी तरह ही स्लाइसेस में और कुछ लंबे लंबे कटे हुए आलू जो हैं वो इसमें शामिल करूँगी और आलूओं को भी अच्छी तरह से मैं इसमें फ़्राई कर लूँगी। अमूमन जब ऑयल के इस तरह गर्म ऑयल में आलू डालें पतीली के अंदर तो जो आलू हैं वो चिपकते हैं, तो ज़रा ध्यान रखिएगा कि आलू टूटे ना। मुझसे थोड़े थोड़े से टूट रहे थे क्योंकि मैं जल्दी जल्दी में काम कर रही थी। और इसी तरह से ही आलूओं को फ्राई करें और जब आपको लगे कि आलू काफ़ी हद तक गल चुके हैं तो फिर उनको भी आप डिश आउट कर लें, इस ऑयल में से आलूओं को निकाल लें। तो बैंगन और आलू जो हैं वो दोनों अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं और मैंने इनको अलग अलग डिशों में निकाल लिया है। तो अब मैं उसी ऑयल में ही इनका मसाला बनाऊंगी। ये देख सकते हैं आप क्लोज़ कितना मैंने इसको कर लिया था ब्राउन। अब मैंने तकरीबन प्याज लिया है, तकरीबन ये तीन बड़े साइज़ के प्याज थे, हल्के हल्के से सौते कर लिए और साथ ही मैंने उसके बीच में टमाटर शामिल कर दिए, दो बड़े साइज़ के टमाटर थे और इनको अच्छी तरह से गला लिया और साथ ही मैं अब इसके अंदर मसाले भी शामिल कर दूँगी। तो पहले कोशिश कीजिए कि टमाटर और प्याज जो है इसको अच्छी तरह से हम इसी ऑयल में गला लें। जैसे ही टमाटर और प्याज जो थोड़ा सॉफ्ट होंगे हम इसमें मसाले शामिल कर देंगे। और मसालों में सबसे पहले मैंने कलौंजी ली है, हाफ़ टी स्पून मेथी दाना लिया, हाफ़ टी स्पून हल्दी, नमक, मिर्च, ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर अपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हाफ़ हाफ़ टी स्पून या फुल फुल टी स्पून भी आप यूज़ कर सकते हैं या टोटली अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए और इसमें अच्छी तरह से मसाले को भून लें।
तो थोड़ी देर इसको तेज़ आंच पे भूनें, उसके बाद आंच हल्की करके मसाला अच्छी तरह से भून लें। और जैसे ही थोड़ा सा ऑयल जो, क्योंकि ऑयल बचा हुआ ऑयल मैंने यूज़ किया था, जो मैंने फ्राई के दौरान यूज़ किया था, बस वही ऑयल था, ज़्यादा नहीं यूज़ किया। तो उसी कोशिश करें कि उसी ऑयल में ही आपका काम हो जाए ताकि ज़्यादा ऑयल वाला खाना ना ही खाना पड़े। तो जैसे ही मसाला थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है तो मैंने आलू शामिल कर दिए क्योंकि आलू को गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और उसके फ़ौरन बाद मैं इसमें जो है बैंगन भी शामिल कर दूँगी। अब एक दो दफ़ा अच्छी तरह से चम्मच चला लें आप और इसको आँच बिल्कुल हल्की करके ढक्कन बंद कर दें और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको दो तीन मिनट पकाएं और उसके बाद तवे पे इसको दम के लिए रख दें। तकरीबन 10 से 15 मिनट दम दें तवे के ऊपर बहुत ही हल्की आंच पे। तो अब आप इसकी ये फाइनल लुक भी देख सकते हैं कि जैसा मैंने ये तवे पर से दम हटा दिया है पंद्रह मिनट बाद और ये देख सकते हैं कि मसाला जो है वो काफ़ी अच्छा बन चुका है और ऑयल भी इसका सामने से दिखने लग पड़ा है। मैंने एक्स्ट्रा ऑयल नहीं डाला था, जो फ्राई के दौरान यूज़ हुआ, बस बस वही उतना ही ऑयल यूज़ किया है। तो तैयार है यहाँ पे बहुत ही मज़ेदार खट्टे, लाइट से खट्टे Masalay Dar Bangan की रेसिपी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बहुत ही क्विक और बहुत मज़े की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और न्यू है तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। इंशाल्लाह मिलती हूँ किसी न्यू वीडियो में किसी न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।